नमस्कार दोस्तों मैं समच ओधरी और सक्सेस्फिल सकेडम के प्लैटफॉम पर आप सभी का हर्दिक स्वागत हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत मा के पिरिये शपूत शहीद आजम सरदार भगत सिंग की जीवनी और आजादी की लड़ाई में उनके योगदान था बलिदान के बारे में देखे दोस्तों वैसे तो मातर 23 वर्ष की उमर में अपने देश के लिए प्राण नयुचावर कर देने वाले सरदार भगत सिंग का जीवन लंबा तो नहीं परन्तु बहुत ही बड़ा था और उनको किसी एक वीडियो में या एक किताब में समाहित कर पाना नामुमकिन है एक 23 वर्ष का लड़का आप सोचे कितना कुछ लिवो लिक गया उस उमर में एक महान सवतंतरता सेनानी बन गया और ना केवल उस पीडि के लिए बलकि आने वाली पीडियों के लिए वो एक हीरो बन गया और ना केवल अभी तक की पीडिया आने वाली पीडियां भी इनको अपना हीरो मानती रहेंगी तो हमारे हीरो को हम परणाम करते हैं उनको शत-शत नमन करते हैं और उनके जीवन में जो भी गतिविदिया रही और उन्होंने आजादी की लड़ाई में जो योगदान दिया जो बलिदान दिया उसको हम इस वीडियो में समराइज करने के करेंगे और उनके बारे में पढ़ेंगे तो देखें शुरुआत करते हैं दोस्तों उनके कुछ important quotes हैं जो उन्होंने बातें कई हैं उन्हीं से शुरू करते हैं उनके विचारों को समझने में आपको इससे मदद मिलेगी उन्होंने कहा कि इस कदर मतलब उनका इश्क क्या है इंकलाब है इतने बड़े वो महान करांति कारी थी उसके लाव और भी उन्होंने बाते कई हैं जैसे कि एक बार कहा लिख रहा हूँ मैं आजम जिसका कल आगा जाएगा और मेरे लहू का हर एक कत्रा इंकलाब लाएगा और ये इंकलाब लाया भी भगत सिंग, सुगदेव और राजगुरू को तो आप जानते हैं कि 1931 की 23 मार्च को फांसी हो गई थी लेकिन इनकी फांसी से इतने सारे करांतिकारीयों ने जनम लिया और इतने सारे करांतिकारी सामने आये अपने देश प्रेम में उन्होंने भारत को आजादी दिलाने के लिए अगले 15-16 साल लिये लेकिन भारत आजाद हुआ और ये इन्होंने कहा था कि मैं तो चला जाओंगा लेकिन मेरे चले जाने के बाद एक नहीं हजारों भगत सिंग प दूसरों के सहरा लेने के जरुवत नहीं है वो अपने दम पे और अपने हिसाब से जीनी चाहिए दूसरों के कंधों पे सिर्फ जनाजे उठाये जाते हैं उनके कंधों पे रखके आप बंदूग चलाने वाली हरकतों का ना सोचें इस तरीके की बातों है और इस तरीके के विचार विचार सरदार भगत सिंह के थे तो जैसा कि मैंने कहा, मातर 23 वर्ष की उमर में 23 मार्ज 1931 को इनको फांसी के सजा हो गई थी, इनके दो और साथी भगत सिंह के जो दो साथी थे आप जानते हैं सुखडेव और राजगुरू उनको भी फांसी के सजा हो गई थी। इन्होंने अपने जीवन में बहुत सारी चुनोतियों का सामना किया बिर्टेश हुकुमत के बहुत सारे अत्याचारों का सामना किया लेकिन कभी भी जुके नहीं उनके सामने उस पे ये कभी भी जुके नहीं हमेशा अंग्रेज इनको तोड़ देना चाहते थे कि ये 23 वर्स का लड़का हमारे सामने कितना टिक पाएगा कितनी ताकतवर हुकूमत थी उनकी लेकिन कभी अंग्रेज भगत सिंग को जुका नहीं पाई ये ना केवल अपनी भादूरी से उससे भी लाखो करोडो युवाओं के आदर्श हैं और विचारधरा क्या थी एक पक्के कम्यूनिस्ट और सोशलिस्ट विचारधरा के वेक्ति थे भारतिय समाज में यूनिटी की बात करते थे समाज जो जाती और धरम से बटा हुआ है उसको यूनाइट करने की बात करते थे मजदूरों के अधिकारों के लिए लड़ते थे मार्क्स और पुतिन जो सुरी पुतिन नी लैनिन वलामदीर पुतिन है आज के समय और वलामदीर लैनिन जो थे वो पहले यूएससर के लिडर थे और रश्या की क्रांथी लेकर आये थे वो एक कम्यूनिस्ट तो उनके हों हम अपना हीरो मानते हैं आज उनकी जो आजादी की लड़ाई में भूमी का है उसको समझेंगे चंदर सेकर आजाद, भगत सिंग, सुखदेव, राजगुरू ये सबी जो हैं हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोशेशन पार्टी के मेंबर थे एचारे के मेंबर थ एक तो इन्होंने सांडर्स कौन था इस एपिसोड का मा आगे बताऊँगा, इसी की वज़े से इनको फांसी हुई थी, उसके अलावा दिल्ली की जो संसत थी उस समय, आज हमारी पार्लेमेंट है, उस समय सेंट्रल असेंबली हुआ करती थी, जिसको टिश अथोर्टी चला दी गई, अब इनके बचपन से आते हैं, इनके प्रारंबिक जीवन से आते हैं, स्कूलिंग, कॉलेज और करांतिकारी गतिविधियों में कैसे शामिल हुए, उन सबी पहलों के उपर बात करेंगे, देखे दोस्तों, इनके जनम के उपर कुछ विवाद हैं, जनम की जो ता जो सबसे जादा मानने डेट है, वो है, 27 स्टमबर 1907, इस दिन लाइलपूर जिले के बंगा नाम के एक गाउं में इनका जनम हुआ, आज के समय ये पाकिस्तान में आता है बंगा, अब भारत और पाकिस्तान का बटवारत तो 1947 में हुआ, उस समय भारत का हुआ करता था, ब भारत और पाकिस्तान के लोग इस उनको बटवारया की तौर पे नहीं देखते, दोनों ही देशों के लिए हीरो हैं, दोनों देश जो आज सुतंतरता के रूप में अपनी सांसे ले रहे हैं, उनमें भगत सिंगहा एक बहुत बड़ा रोल है, तो दोनों ही देशों के और ये आरियो समाज को फूलो करते थे आरियो समाजी थे आरियो समाज वही आरियो समाज जिसको महसरी दैयनन सरस्थवती जी ने शुरू किया था और उससे हे काफी परभावित हुए थे भगत करतार सिंग, सारभा, लाला लाजपत राए जैसे करांतिकारियों और जैसे सोतंतरता सेनानियों से ये बहुत ज़्यादा परभावित थे आप जानते हैं कि लाला लाजपत राय जो हैं ये गरम दल के लेता थे लाल बाल पाल इनकी विचारधारा से बहुत ज़्यदा परभावी थे भगत सिंग अपने बच्पन से ही इनके खुद के चाचा अजीद सिंग जी जो थे वो खुद एक बहुत बड़े सवतंतरता सेनानी थे उन्होंने भारतिय देश भगती एसोशेशन की भी शुरुआत की थी अजीद सिंग के खिलाफ लगबग बेटिश हुकूमत ने 22 केस चला रखे थे करांतिकारी गतिविद लगारति जिस्ग के बारे में भी पढ़ाया जाती है बलकि इनको दैयानद सरस्वती के दुआरा जो जो एंग noun वेधिक हाई स्कूल चलाई जाती थी। उसमें लाहोर में इनको आडमिशन दिये लाया गया। इसी बीए की पढ़ाई के दोरान इनकी मुलाखाथ सुखदेव ठापर से हुई, भगवती चरणजी से हुई, और भी बहुत सारे जो करांतिकारी थे वहाँ इन से मिले, यही सुखदेव इनके चालके आगे चलके साथी बने, मौत के भी साथी बने, साथ में इनके साथ इनन विचारदारा दिखाई जाती है क्योंकि देखी दोर तो बगत सिंग के बारे में हमें हमारी किताबों में बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ाया जाता है स्कूलों के किताबों में ये हमारा दुरभाग्य है कि भगत सिंग को सिर्फ इतना दिखा दिया जाता है कि उन्होंने सांडर्स की हत्याकरी पारलियमेंट में बंधमाका किया और उसके बाद उनको फांसी दे दी गई एक करांतिकारी थे वीर थे नहीं वीर थे ही करांतिकारी थे ही लेकिन एक बहुत ही चंचल और बहुत ही ज़्यादा ऐसे जीवन्त व्यक्ति थे जो नाटक कला में देश भक्ती से परिपूर्ण स्क्रिप्ट लिखा करते थे अपने देश दोस्तों के साथ बहुत चिल किया करते थे नोजवानों को देश वक् पढ़ेंगे इनकी किताबों में तो इनके विचारों का आपका पता चलेगा वाई आयम एथेस्ट बहुत सारी ऐसी किताबे लिखी हैं जेल के दोरान इन्होंने बहुत सारे लेटर लिखे अपनी फैमली को अपने जान पैचान के लोगों को गांदी जी को लेटर लिखा अलग अलग कॉंगरेस के लीडर्स को इन्होंने लेटर लिखा बहुत जादा अच्छे व्यक्ति थे बहुत ही महान व्यक्ति थे इसलिए तो कहता हूँ कि इनको एक वीडियो में पढ़ना नाममकिन है इसलिए इनके उपर हम और भी वीडियो लिखे आएंगे इनकी इसलिए निचा दिखाने के लिए बहुत सारे नाटक किया करते थे नाटक स्क्रिप्ट लिखा करते थे देश बक्ती से परिपूर्ण वो स्क्रिप्ट हुआ करती थी बहुत ही मस्त मुला इंसान थे तो कॉलेज के दिनों में लिखने का इनको बहुत शोग था बहुत सारे घरवाले चाते थे कि भगत सिंग शादी कर लें सेटल डाउन हो जाएं लेकिन इनको शादी नहीं करनी थी शादी ऐसा नहीं है कि एक लड़की से शादी कर लेंगे तो वो इनकी लाइफ में कुछ खराब कर देगी बिगड जाएगा ऐसा नहीं था लेकिन इनका मानना था कि इनकी लाइफ़ का कोई ठिकाना नहीं है इनको तो आजादी में कुधना था और क्रांतिकारी बनना था और वैसा वाला क्रांतिकारी नहीं जो कि बैठ के एणसा का अंदोलन चलाए और कहें कि हम उनका विरोध करेंगे शान्ति पुन सयोग अंदोलन जैसी चीज़े करेंगे ऐसी तो इनकी वचारदरा बच्पन से नहीं थी हालांकि बाद में कुछ समय के लिए ऐसा किया भी है लेकिन ये ऐसा नहीं चाहते थी कि इनकी मिर्तियों के बाद इनकी जो वाइफ है वो विद्वा हो जायर उस फैमिली वाला जो इनको ये एक ग्रस्ती में नहीं डूबना चाहते थी एक क्रांतिकारी थे और इन्होंने कहा था अगर आजादी से पहले मैं शादी करूँ तो मेरी दुलहन मोत होगी ये बात इन्होंने कही थी तो इनको शादी जैसी चीजों में ग्रश्टी में कोई इंट्रेस्ट नहीं था बस इनका मकसद था तो देश को आजाद कराना 13 अप्रेल 1919 का एक बहुत ही काला दिन था आप जानते हैं वैसाखी के दिन जलिया वाला हत्याकांड हुआ जर्नल डायर ने हजारों की संख्या में जलिया वाला बाग में इकटा हुए लोगों को एक गोलियों का सिकार बनाया निर्दोश निहत्थे लोग जो की शांती पूर्ण परदर्शन कर रहे थे उनके उपर डायर ने गोलियां चलवा दी सरकारी आंकडा कहता है कि 380 लोग इसमें मरे थे 379 लेकिन 1200 से ज्यादा लोग जलिया वाला हत्याकांड में मारे गए थे और उस समय भगत सिंग सिर्फ 12 वर्ष के थी अपने घर से 200 किलोमेटर की दूरी पे ये जलिया वाला बाग हत्याकांड के परभाव को देखने के लिए गए और उससे बहुत ज़्यादा आहत हो गए वहाँ पे हजारों लोगों का खून मिट्टी में बरा हुआ था और मिट्टी लाल हो रखी थी एक बोतल में इन्होंने उन मिट्टी को समेटा और उस हत्याकांड को ये कभी भूला नहीं पाए बहुत ज़्यादा गहरा इनके उपर पर भाव पड़ा और इन्होंने ठान लिया था कि अब ये आजादी के लिए बदला लेंगे अंग्रेजों से इस जलिया वाला बाग घट्याकांड का भी बदला लेंगे और इनको अपने देश से ख़देर देंगे उसके बाद आने वाले समय में लाहुर उस समय कोलेज में तो गए लेकिन उसके बाद उसी समय कोलेज के दोनों में नोजबान भार्ट सबा की इनों ने शुरुआत करी इस्तापना करी उसके बाद महात्मा गांधी जी के साथ ये आये भी और उनसे इनके राष्टे भी अलग हुए इस एपिसोड को भी हम समझते हैं आप जानते हैं एक तरफ थे महात्मा गांधी जो सत्य और अहिंसा के पुजारी थे जो की चाहते थे कि देश जो है सत्य और अहिंसा के मारक पे चले और हमें आजादी मिल जाएगी दूसरी विचारधरा के करांती कारी थे जिसमें भगत सिंग भी थे और वो कहते थे कि जूप जुक के परणाम करने से और भीक माँगने से सत्ते और अइनसा के रास्ते से चलने से आजादी नहीं मिलेगी जो लोग जनर्नल डायर जैसे लोग जो जलिया वाग जैसे हत्याकांड में लिफ्ट हैं जिनको लोगों पर दयाँ नहीं ही आती जो निर्दोश लोगों पे गोलियां चला देते हैं, क्या हम उनके सामने अहिंसा की बात करेंगे और वो जानवर इस बात को समझेंगे, लेकिन नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी गांदी जी के दुआरा जो चलाया गया ऐस सयोग आंदोलन था 1920 के समय पे, उसमें इन्हो उने खुल के समर्थन किया, ऐस सयोग आंदोलन क्या करता था कि अंग्रेजों का सयोग मत करो, हमें विदेशी वस्तों का भाईश करना है, अंग्रेजी कपड़ों को जला देना है, और वेजिजिक, एजूकेशन जो है, फोरेन एजूकेशन जो अंग्रेजों की है, उसका भी बैशकार करना है खुद के इंस्टिटूट शुरू करने हैं भगत सिंग ने खुल के इसका सम्मान किया और इस आंदोलन को सपोर्ट किया ओवियसली ऐसे योग आंदोलन अंग्रेजों के लिए कमर तोड़ देने वाला आंदोलन साबित हो सकता था ये आंदोलन अगर लं 322 को बिटेशस और भारतिये जो करांतिकारी हैं जो लोग उसमें अंदोलन कारी थे उनके बीच में एक जड़प हो जाती है जड़प में बिटेशस यहां पे भारतियों के ओपर लाठी चार्ज कर देते हैं उस भीड के जो है वो एनियंतरित भीड हो जाती है जिसकी वज जाती है इस हिंसा का गांदी जी खुल के विरोध करते हैं उन्होंने कहा था कि इस पूरे आंदोलन में मुझे हिंसा नहीं चीए और इस आंदोलन के लीडर थे गांदी जी तो उन्होंने कहा क्योंकि अब यह आंदोलन जो हो हिंसात्मक हो चुका है तो मैं इस आंदोलन को हुई उसी की वज़े से पूरा आंदोलन हमें नहीं छोड़ सकते और ये आंदोलन सिर्फ गांदी जी का आंदोलन थोड़ी है तो पूरे देश का आंदोलन है और गांदी जी ये कैसे कर सकते हैं कि एक पूरे देश के आंदोलन को आके ले उन्होंने पीछे किंच लिया गांदी जी उस समय बहुत बड़े नेता थे देश उनके पक्ष में खड़ा हो जाता था बहुत बड़ी भीड उनके पीछ में आ जाता था पूरा देश उनको अपना नेता मानता था ये बाट ठीक है लेकिन अपना नेता होने के साथ उनका ये फर्स था कि अंग्रेजों को खिलाफ इस आंदोलन को इस मुहिम को चलाते रहें तो गांदी जी की अलग सोचती की ये आंदोलन और ज्यादा हिंसात्मक हो गया तो मेरे लिए मैं इसका नेटर हूँ और सारी हिंसाओं का बोज है वो मेरे उपर आएगा और मैं हिंसा में बिलीव नहीं करता लेकिन इन करा गांदी को हमें आगे बढ़ाना होगा और यह जो आहिंसा का जो विचार है यह एक कमजोर विचार है हमें इस करांदी को 46 सत्र कांती बनाना पड़ेगा हथियार उठाने पड़ेंगे तब ही यह जो अंग्रेज हैं यह क्रूर अंग्रेझी हुगूमत है यह हमारे सामने जोकेगी और हमें आजादी मिलेगी तो यह विचारधारा के साथ अब गांदी जी से इनके जो रास्ते हैं वो अलग हो गए एक तरफ सत्य और हिंसा के रास्ते चलने वाले गांदी जी और दूसी तरफ हिंसा और क्रांतिकारी गतिविधियों के तरफ चलने वाले चंदर सेखर आजाद यहाँ पे भगत सिंग, सुख देव, राजगुरू जैसे क्रांतिकारी थे अब इन्होंने चंदर सेखर आजाद की जो उस समय की पार्टी थी उस समय गदर दल का निर्मान हो चुका था तो गदर दल के बारे में हम सेपरेटली बात करेंगे, मैंने चंदर सेखर आजाद जी की बायोग्राफिक और कर रखी उसमें बताया भी था तो गदर दल का यह हिस्सा बन गए थी, उसके बाद काकोरी कांड हुआ, ट्रेन लूटने वाला जो काकोरी कांड था जिसमें इन करांतिकारियों ने अंग्रेजी एक ट्रेन को लूटने में, एक काकोरी में प्लाइन किया था लेकिन उसमें राम परसाद बिश्मिल और चार और करान्ती कारी जो हैं वो पकड़े गई इनको उसी समय फांसी दे दी गई राम परसाद बिश्मिल की भी जीवनी में जल्दी लेका हूंगा। कारी विचारों से बहुत ज़्यादा परभावित थे और उनके विचारों को इन्होंने बहुत ज़्यादा फोलो भी किया है उसके बाद इन्होंने हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोशेशन की शुरुआत की जो आगे चलके हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोशेश बन गई क्योंकि ये सोशलिस्ट विचारधारा को मानते थे समाजवादी व्यक्ति थे तो सोशलिस्ट सब्द का भी इन्होंने इस पार्टी के नाम में इस्तमाल किया इसका उदेश्य था सेवा त्याग पीड़ा जेल सकने वाले नव यूकों को तयार करना करांती से जोड़ और इनका मानना था कि देखे यूआ ही करांती ला सकते हैं बुढ़े लोग जो हैं गांधी जी और इनकी जो उमर के लोग हैं उनका प्रियास वैसा ही रहेगा कि वो अहिंसा के रास्ते चलेंगे वो इनके साथ समझोते करेंगे बास्चित करेंगे लेकिन हम यूआ हैं हमे करांतिकारी तरीके से अथियार उठा के अंग्रेजों के मन में डर डालना है कि हम उनके गुलाम नहीं रह सकते हमें गुलाम बना के नहीं रहा जाकता तो ये बहुत सारे करांतिकारी जो हैं हिंदुस्तान असोशेशन के भगत सिंग, राजगुरू, सुगदेव, चंदर संसदों का एक समू बनता है और इस संसद के का एक ये जो कमिशन है, इसका मोटिव ये होता है कि मौन्स्टियों चमसफॉल्ड के जो सुधार थे, जो 1919 में थे, उनमें कुछ जांच करनी है, उनमें कुछ सुधार करना है और भारतियों को कितनी ओटनोमी दी जाएगी, भा उंग्रेस का कोई लेता नहीं था, कोई मुस्लिम लेक का नेता नहीं था, किसी भारतियों को इसमें स्वामिल नहीं किया गया, और बहुत सारे एक्सपर्ट भी थे भारत के ऐसे जो सुधान को समझते थे, सुधान के बारे में बात करने वाले थे, किसी से कोई राय नहीं सुधार करेंगे भारतियों के लिए सुधार करेंगे लेकिन भारती ही नहीं हुगा तो इस कमिशन का भारतियों ने विरोध किया साइमन गो बैक के देश बर में नारे लगाए गए और साइमन कमिशन भारत में तीन फरवरी को पहुंचा था और उस समय कोलकत्ता, लाहोर, ल अरमदल, मुस्लिम लीग, सभी लोगों ने यहां पे मिल के एक जुट होने की बात करी कि हम इसका विरोध करेंगे, साइमन कमिशन को लागू नहीं होने देंगे, पंडे जवाला नहरू, गोविद बनलव पंथ, इस साइमन कमिशन के विरोध में नारे लगाते हुए, लखन उबर 1928 को लाला लाजपतराई ने साइमन कमिशन का विरोध करते हुए एक नारे बाजी चलती जारी थी लाहूर में, और ये शान्तिपूर्ण तरीके से प्रोटेस्ट चल रहा था, लेकिन यहां पे पुलीस ने लाठी चार्ज किया, जो पुलीस सुपरिडेंट लाठी चार्ज का ओर्डर दिया, इसी दोरान लाला लाजपतराई को च्छातियों पे बहुती बीसों लाठीया निरममता से बरसाई गई इनके उपर, उसके बाद लाला लाजपतराई को होस्पिटल भरती किया गया, उसके बाद उनकी डेथ हो गई, और उन्होंने कहा थ जब उनके उपर लाठीया चली थी तो कहा था, आज मेरे उपर बरसी हर एक लाठी की चोट, अंग्रेजी हुकूमत के लिए ताबुत का कील साबित होगी, और ये हुआ भी, अंग्रेजी हुकूमत के लिए लाला लाजपतराई की जो हत्या है, वो बहुत बड़ा एक सरद बन चुकी थी, और कि उसके बाद इन करांतिकारियों ने लाला लाजपतराई की हत्या का बदला लेने की भी साजिश करी, उसके लिए इन्होंने पूरी मुहीम चलाई, इतने इंपोर्टेंट नेता थे लाला लाजपतराई, कोई सामाने व्यक्ती नहीं थे, उसके बाद इनका परतिशोद लेने के लिए, अंग्रेजी हकूमत जेम्स स्कोर्ट का जो लेता ये अधिकारी था, उस समय पूर्ली सुपरीरियन्ट था, इसको मारने की प्लैनिंग करी, भगत सिंग, राजगुरु, सुखदेव, चंदर सेखर, आजाद, ये सभी व्यक्ती इस योज जना में शामिल थे, इसमें ये तै किया गया था कि भगत सिंग और राजगुरु जो है, वो दोनों गोली चलाएंगे, जब स्काउट निकलेगा, उसका एक पूरा टाइम टेबल बनाया गया, कि स्काउट इस समय सौबा चार बजे बाहर निकलता है, अरली मॉर्निंग, त उस समय बगत सिंग और राजगुरु तो इसके उपर फाइरिंग करेंगे, उसके बाद इनको बैक अप देंगे, कवर अप करेंगे, सुख्देव और चंदर से करा जार और इनको रिपोर्टिंग करेंगे, तो ये काम इनको करना था, लेकिन इसी दोरान इनसे एक छोटी स चुक हो गई, चुक तो क्या माने, इसी जेंस स्काउट जो है, इसका असिस्टेंट हुआ करता था सांडर्स, वो भी इस पूरी घटना का उतना ही बड़ा जिमेदार था, स्काउट का जूनियर ही थो था, वो जस्ट जूनियर था, ये सुप्रिडेंट था, वो असिस्टे उन्ने देखा, राजगुरू उन्ने सोरी देखा कि वहाँ पे स्काउट आ रहा है, तो उनको लगा स्काउट आ रहा है, वो सांडर्स आ रहा था, आते ही भगजत सिंग, यहाँ पर सबसे पहले राजगुरू ने एक गोली चलाई, उसके बाद बगज़ सिंग ने तीन-च लेकिन चंदर सेखर आजाद तो बहुत ही ज़्यादा माहिट थे बेश बदलने वो अंग्रेजों के हाथे कभी जीते जी आये नी उसी मार्च महीने में जब इनकी मृत्य होई थी उससे कुछ एक महीने पहले की बात है 27 फरवरी शायद था उसी दिन 27 फरवरी 1931 के देन ही चंदर सेखर आजाद को भी जो चंदर सेखर बाग है आज के समय उसमें एक शूट आउट हुआ था उसमें चंदर सेखर आजाद ने खुद को गोली मार ली थी लेकिन वो अंग्रेजों के कभी हाथ नहीं आये उसके बाद इन्होंने क्या किया था असेम्बली होल में बंबलास्ट करने की प्लैनिंग करी ये क्यों किया देगे दोस्तों मजदूरों के पक्ष में हमेशा एक सोशलिस्ट रिफॉर्म्स के तोर पे इनकी पूरी पार्टी खड़ी रहती थी भगत सिंग खड़े रहते थ तो मजदूर विरोधी कानून बार-बार बनते रहते थे और इंडियन्स का बहुत ज़्यादा एक्स्प्लेटेशन करते थे अत्याचारी कानून लाके बिर्टिश संसत में बहुत सारे से कानून पारित होते रहते थे तो इन्होंने सोचा कि Britishers को हमें इसके लिए चेताना होगा ऐसे कानून बार बार नहीं आएंगे तो इन्होंने कहा था वैसे तो ये जो कोट है ये एक French revolutionary का है ये कहा था कि जो बहरे जो होते हैं उनको सुनाने के लिए धमाके की जरूरत होती है तो भगत सिंग ने इसको assembly में करेंगे इनका मकसद यह नहीं था कि उनके British जो सांसद हैं उनके जो अधिकारी हैं उनको मारना है इस bomb धमाके में हमें किसी को आहत करना है physically damage करना है इसा बिलकूल मकसद नहीं था इन्होंने plan किया कि हम assembly में bomb धमाका करेंगे लेकिन जो bomb धमाका होगा वो खाली पूरी तरीके से अरेस्ट करवाएंगी कि हमें बिर्टिशास प्रोटेस्ट में इस हमले के दोरान आजाद के इस करांतिकारी मुहीम के दोरान हमें पकड़ ले तो पहले अलग-लग लोगों की इसमें चुनाव था कि कौन जाएगा भगत सिंग को चंदर सेकर आजाद भेजन मैं जाओंगा और चंदर सेकर आजाद ने कहा कि भगत आप मत जाओ आपकी मुझे बाहर जरूरत है आप अरेस्ट होगे तो इस करांतिकारी मुहीम में मैं अकेला पड़ जाओंगा और आपकी बात सुनते हैं तो भगत सिंग ने कहा कि देखिए आच्छा वगता हूँ लिए टेक कर दिया और उसके बाद उस समय क्या होता था जो भी न्यूज आउटलेटस आते थे जो भी पतरी काय आती थी उसमें जेल में जो भी उस समय केश चलताथ भगत सिंह, बटुकेश वरदत पे जो केस चलने वाला था उसमें जो भी भगत सिंह बोलेंगे अपने साथ यहां पे जाके दिसंबर 1931 में असेंबली होल में बंब फेंका, खाली जगे पे फेंका, उसके बाद इंकलाब जन्दाबाद के नारे लगाए, सामराज जेबाद, मुर्दाबाद, कैपिटलिजम के मुर्दाबाद के नारे लगाए, क्योंकि ये खुद एक कौन थे, सम जेल के दिनों में इनको बहुत ज़्यादा यात्राओं का सामना करना पड़ा, लेकिन जेल के दिनों में इन्होंने बहुत सारे लेक लिखे, बहुत सारे करांती कारी विचारों में, इन्होंने किताबें लिखी, और इन्होंने अध्यान करते रहे, समाजवादी, बड़े famous किताब लिखी थी why I am atheist मैं नास्तिक क्यों हूँ यह किताब 1930 में इन्हों ने लिखी थी इसके ओपर हम बात करेंगे किसी दिन इसको ही review करेंगे कि क्या-क्या बाते इन्होंने लिखी हैं इसमें अपने पिता को लेटर लिखते थे उसमें भी प्रांतिकारी बाते करते थे जिकर करते थे बहुत ही एक अच्छे बेटे भी थे ऐसी बात नहीं है कि आप सोचें कि 23 वर्स में इनके घरवालों को एक बार के लिए लगा था कि समास के परती अपने घर के लिए इनकी जिम्मेदारिया कम हो गई हैं देश के परती ने चीजे होती हैं उन्होंने कहा था कि मजदूर का शोशन करने वाला चाहे भारती हो चाहे विदेशी हो वो हमारे लिए एक शत्रू है ऐसा नहीं है कि भारती वेक्ति हैं और भारती मील चला रहे हैं फैक्टरी चला रहे हैं भारती मजदूरों का शोशन कर रहे हैं वो यहीथ हो जो भी उस समय के नेटा हुआ करते थे उनको जब जयल में डाला जाता था इनको बहुत ज़्यादा यात्ना का सामना पड़ता था उनको बहुत ज़्यादा भूख अर्ताल करी थी यहाँ पे जेल में जाके और इनके बहुत ज़्यादा भूख अर्ताल में हालत भी खराब हो गई थी इनके एक साती यतिंदर नात दास की तो यहाँ पे भूख अर्ताल के दोरान डेथ हो गई थी मिर गए थे उनको यहाँ पे अंग्रेज इनको बहु नहीं हारे डगमगाई नहीं फाइनली 26 अगस्त 1930 को धारा 129 302 विस्टपोटक पदार था दिनियम की धारा 4 और 6F की दोरान IPC की धारा 120 के अंतरगत इनको अपरादी शाबित किया गया और 7 अक्टूबर 1930 को अदालत ने 68 पेजों का एक निर्ने लिया जिसमें भगत सिंग वो फासी की सजा दी गई और फासी की सजा सुनाई गई थी सांडर्स हत्या में उसके अलावा भी और हत्या हैं इविस्पोटक पदार्थ रखना उसके अलावा पारलियमेंट में जो अटेक करना है वो उसके बाद जब फासी की सजा दी गई तो आप जानते हैं कि भगत सि की सजा अपउइंट कर दी गई उसके बाद माफी के लिए अपील की गई भगत सिंग सुगदेव राजगुरू ने नहीं की फांसी की अपील किस नहीं की प्रीवी परिश्यद थी उस समय उसने के लिए कि इनको दे दीजै दस जनवरी 1931 को ये अपील जो है इसको रद कर दि बच्चे हैं 23-24 साल के हैं उनको अभी फांसी नहीं होनी चीए वाइसराय अपना इस्पेशल पावर का इस्तमाल कर सकता था उस समय इरविन उस समय वाइसराय इवा करता था आप जानते हैं इरविन ने नहीं किया आज जैसे राष्टपती को इस चीज़ के लिए आलोचन की जाती है आप जानते हैं कि गांधी इर्विन पैक्ट हुआ था इनकी फांसी से लगबग 18 दिन पहले हुआ था ये गांधी इर्विन पैक्ट मार्च के महिने में ही हुआ था तो इस मार्च के महिने में पांच मार्च को हुआ था साइद पांच मार्च को गांधी और बात ही नहीं की उनको आजाद कराने की कोशिश ही नहीं की और इसके लिए गांदी जी की आलोजना होती है बहुत आलोजना होती है और होनी भी चाहिए हालांकि कुछ सुत्र ऐसा भी कहते हैं कि 17 फरवरी 1931 को वाइसराय को एक लेटर लिखा था गांदी जी ने और कहा था कि आप भगर सिंग राजगरो सुक देओ कि फांसी को उमर का बेया कुछ ऐसे तबदिल कर दो उनकी फांसी की सजा को माफ कर दो और इस पर वाइसराय एगरी नहीं किये थे लेकिन गांदी इरविन पैक्ट जो की एक बहुत महत्पुन समझोता था उसमें अगर ये बात चित हो गई माफ कोई भी नहीं हुई लेकिन एक बात देखिए भगत सिंग इन सभी जो अपील थी इनके खिलाफ थे उन्होंने कहा कि देखिए मेरी फांसी को माफ मत कराईए वो एक चाहते थे कि उनको फांसी हो वो ब्रेटिश हुकुमत के सामने जुके माफी जैसी अपील न चाहता तो उन्होंने यही चुना कि उनको फांसी हो और उनको पहले से पता था कि उनको फांसी होगी और उन्होंने कभी भी इच्छा जाहे नहीं कि कि उनकी फांसी जो है वो माफ हो जाए उनको वो माफी चाहते ही नहीं थे एवन वो तो यह कहते थे कि हम ऐसे करांतिकार तुम कौन हो तुमारी हैसियत क्या है हमें माफी देने की उसके बाद फांसी का दिन आया फांसी के दिन की भी बात करूँगा मैं फांसी का दिन वैसे 24 तारिक तैह हुआ था लेकिन 24 की वज़ाए 23 तारिक को फांसी दी गई 24 मार्च का तैह हुआ था लेकिन 24 मार्च को फांस के दिन शाम के टाइम के कभी कभी फांसी नहीं होती अरली मौर्निंग होती है लेकिन 23 मार्च 1931 के शाम 7 बज के 33 मिनट को भगत सिंग राजगुरो सुग्देव को इन्होंने फांसी दी थी और ये इनकी कायरता थी इनकी बेवकुसी थी इनकी कमजोरी थी कि ये लोगों से डरते थे इन करांती कारियों के सपोर्ट से डरते थे आकरी इच्छा पूछी गई बगत सिंग राजगुरो सुग्देव से एक तो इन्होंने कहा था फांसी मत दो हमें गोलिया मार दो वो इच्छा पूरी नहीं की गई लेनिन की किताब पढ़ रहे थे अपने अंतिम समय पे उनसे पूछा गया कि आकरी इच्छा क्या है क्या खाना चाओगे क्या पहनना चाओगे नहीं कुछ भी नहीं उन्होंने कहा कि मैं LENIN की वलावंदीर LENIN जो रश्षन करांटी के लीडर थे पहले USSR के लीडर थे उनकी ये जीवनी पढ़ रहे थे और कहा कि मैं इस किताब को पूरा करना चाथा हूँ यतना मुझे समय दिया जाए उसके बाद ये किताब इन्होंने पढ़ी और उसने कहा कि जब फासी का वक्त आया तब को कि हम एक दूसरे से मिलना चाहते हैं करांतिकारी तीनों दोस्त आपस में मिले, गले मिले और उसके बाद ये वोले कि चलो थीका चलो, कोई डर नहीं था माहूल पे और चलते समय मेरे रंग दे बसंती चोला मेरा रंग दे बसंती चोला ये गाना गाते गुन गुनाते जोर से गाते गाते ये चले जेल में सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है जो राम परसाद बिसमिल की जो ये करांती कारिक कविता है इसको भी इनों ने गाया और फिर यह यहां पे चले गई और उसके बाद भगर सिंग बीच में थे इनको फांसी हुई जैसा कि मैंने बताया थीस वार चुनिसो इकतिस को शाम को साथ बज़ के तेटीस मिनट पर फांसी हुई उसके बाद न्यूज आउट लेट्स म बाए जट उसके घरवालों को सोपना होता है ताकि उसके घरवाले उसको अंतिम संसकार उसकी जट के साथ कर सकें लेकिन अंग्रेजों ने ऐसा नहीं किया उनके मर्द शरीड को टुकडे किये टुकडे करके उसको फिरोजपूर ले गए और वहां पे उनको घी में नहीं मिट्टी के तेल में जलाने की कोशिश करी गई वहां पे लोगों ने जलती हुई आख को देखा तो अंग्रेज डर के भाग गए और उनके अज जले टुकडों को सतलज नदी में फैक के वहां से भाग गई इतनी बड़ी कायरता करी उसके बाद लोगों ने इनके जो आउ वहां से हर एक कंड से भगत सिंग पैदा होगा वो बात है ऐसे विचार थे उनके और उनके विचारों का अंदाजा उनके खतों और उनके किताबों से लेखों से लिगाया जा सकता है वो एक सच्चे समाजवादी थे समाज में यूनिटी का विश्वास करते थे मजदूरो पे इन विदेशियों के गुलाम ही ना बनते उन्हें ने इंपिरिलिजम को पढ़ना पढ़ा कि हम कोई भी देश किसी का गुलाम क्यों बनता है कोई देश जिसमें फूट हो जिसमें एक जुटता ना हो जिसमें बटवारा हो वो लोग यहां पे किसी के गुलाम बन सकते हैं तो वो भारती समाज को जो कमजोर वरग है, जिसके उपर, जिसको समाज से दूर कर रखा था, जाती सिस्टरम की व्यज़से उनको एककतर लाना चाते थे, उनको मेंस्ट्रेम से जोड़ना चाते थे, कहते थे कि जिस तरीके का अंग्रेजी हुकूमत उनके साथ बुरा अत्याचर कर रही है भारत के एक समाज के साथ के छोटे तबके के साथ वैसा वैवार हो रहा है जो कि बिलकुल नागवार है बिलकुल ही गलत है शहादत के लिए भारती जनता उनकी जो शहादत हुई तो उ मुझे किसी तरीके का माफी नामा नहीं चाहिए और मुझे उन्होंने कहा कि मुझे फांसी की सजा मत दो गोली से उड़ा दो और यही मेरे लिए क्या होगा एक क्रांती कारी की मौत होगी और मैं अपने देश के लिए मतलब उनको मरने का कोई खोफ ही नहीं था कोई डर नही इस मार्च को उनको याद करते हुए उनको सल्यूट करते हुए हमारे हीरोज को और उनको कितना भी हम सम्मान करें उनके बारे में हमें पढ़ना चाहिए उनके करांतिकारी विचारों को पढ़ना चाहिए ना केवल एक करांतिकारी जसने अपनी जान दे दी देश के लिए इत के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी किजिएगा साथ ही सक्सेस प्लस अकेडमी के बाकी प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ेगा जहां पर इन वीडियो के आपको पीडियाफ और इससे रिरेटेड इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी तो सैंक थैंक यू सो मच पूर वाचिंग इस वीडियो है विडियो विडियो डे किनेक्स्ट क्लास